गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास सेकंड के इन्वायरमेंटल में से seven chapter where we live, कहाँ हम रहते हैं। We need a house to live in. हमें रहने के लिए हमें ज़रूरत होते हैं घर की। It is our basic need. ये हमारी बुनियादी ज़रूरत है। हम बाहर नहीं रह सकते हैं। It keep us safe from heat, cold, rain, storm, dust, dirt etcetera. हम बाहर क्यों नहीं रह सकते हैं? क्योंकि बाहर क्या होते हैं? धूप होते हैं, ठंड होते हैं, बारिशें होते हैं, तूफ़ानें आते हैं, धूल आते हैं, गंदगियाँ हैं, ये सब बाहर है, इसलिए हम बाहर नहीं रह सकते हैं। इन सबसे हमें कौन बचा के रखते हैं? हाउस। जो हमारे घर है वो हमें इन सबसे बचाते हैं। It also protect from thieves and wild animals. ये किस से बचाते हैं हमें? जो चोर होते हैं, चोरों से हमें बचाते हैं। वाइल्ड एनिमल जो जंगली जानवरें हैं उनसे हमें बचाते हैं। House are of many types. घर अलग अलग तरह के होते हैं। A house may be a कच्चा हाउस और ए पक्का हाउस। घर अलग अलग तरह के होते हैं। एक होते हैं कच्चा हाउस, दूसरा है पक्का हाउस। या कच्चा हाउस होते हैं या पक्का हाउस होते हैं। कच्चा हाउस क्या है? कच्चा house is made up of bamboo, mud, straw, clay tiles etcetera. It is a temporary house. कच्चा हाउस क्या है, किससे बने होते हैं? बैम्बू, बैम्बू बांस, बांस की जो लकड़ी होते हैं उससे बने होते हैं। मड है, कीचड़ से बने होते हैं। स्ट्रॉ जो घास वगैरह उनसे, जो clay tiles, clay tiles means चिकनी वाली जो मिट्टी होते हैं उन सबसे बने होते हैं। इसलिए ये क्या है, टेम्परेरी हाउस कहते हैं। टेम्परेरी हाउस ये ज़्यादा टिकते नहीं है, इसलिए इसको टेम्परेरी हाउस कहते हैं। पक्का हाउस किसको कहते हैं? पक्का house is a made up of cement, iron rod, brick etcetera. पक्का हाउस किससे बने होते हैं? सीमेंट से बने होते हैं, आयरन रॉड से बने होते हैं। आयरन रॉड्स मीन जो लोहे की रॉड्स होते हैं उनसे बने होते हैं। ब्रिक जो ईंटें हैं उनसे बने होते हैं।
It last for a long times and called a permanent house. ये ज़्यादा टाइम तक टिकते हैं, इसलिए इसको परमानेंट हाउस कहा गया है। आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। आप लोग समझ गए होंगे कच्चा हाउस क्या है, पक्का हाउस क्या है। ठीक है बच्चों, कल हम पढ़ेंगे इससे आगे। Thank you.